नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका कहानियों की इस श्रृंखला में। और कहानी चल रही है हमारी विक्रम बेताल। इसको हम बेताल पच्चीसी के नाम से भी जानते हैं। राजा विक्रमादित्य के कंधे पर जो बेताल बैठा हुआ है, वो उसे कहानियाँ सुना रहा है और वही कहानियाँ इस पुस्तक की कहानियों का मुख्य थीम है। तो हम स्टार्ट करते हैं इसका एपिसोड नंबर पाँच। इससे पहले की कहानी में हमने सुना था कि जो तीन ब्राह्मण कुमार थे, वो एक कन्या को लेकर के जो है प्रेम में उसके पड़ गए और बाद में उसकी मृत्यु हो जाती है और कैसे वो उस कन्या को बाद में जीवित कर देता है उनमें से एक कुमार और उस पर प्रश्न पूछता है वो बैताल कि भाई उनमें से तीन में से वो कन्या किसकी होनी चाहिए थी। इसी पर विक्रम जवाब देता है। तो जो बैताल था उसने पहले ही तय कर लिया था कि यदि तुम बोलोगे तो मैं तुम्हारे कंधे से चला जाऊंगा। और इसी क्रम में पिछली वाली कहानी में राजा बोल करके जवाब दे देता है कि वो कन्या किसकी होनी चाहिए थी और वो विक्रम के कंधे से जो बेताल था, जिंद था, भूत था, आप कुछ भी समझ लीजिए, तो वो चला जाता है। और अगली कहानी फिर से स्टार्ट होती है कुछ इस प्रकार। कहानी का नाम है शुक सारिका की कथा। उस शीशम के वृक्ष पर चढ़कर विक्रमादित्य ने फिर बेताल को उतारा और उसे कंधे पर डालकर चुपचाप भिक्षु की ओर चल पड़ा। कुछ आगे चलने पर शव में बैठा बेताल फिर से बोला, राजन, रात के इस भयानक शमशान में आते जाते तुम घबरा नहीं रहे हो? ये आश्चर्य की बात है। लो, तुम्हारे जी बहलाने के लिए मैं तुम्हें फिर एक कथा सुनाता हूँ। पाटलिपुत्र नाम का एक जगत विख्यात नगर है। प्राचीन काल में वहाँ विक्रम केसरी नाम का एक राजा था, जिसके पास ऐश्वर्य के सारे साधन साधन सामान मौजूद थे। उसका खजाना बहुमूल्य रत्नों से सदैव ही भरा रहता था। उसके पास एक शुक मीन्स पैरट तोता, उसके पास एक तोता था जिसने श्राप के कारण यह जन्म पाया था। वह तोता समस्त शास्त्रों का ज्ञाता और दिव्य ज्ञान से युक्त था। उस तोते का नाम था विदग्ध चूड़ामरिन। विदग्ध चूड़ामरिन, ठीक है। उस तोते के परामर्श से राजा ने अपने समान कुल वाली मगध की राजकुमारी चंद्रप्रभा से विवाह किया। उस राजकुमारी के पास भी सोमिका नाम की एक वैसी ही सारिका मैना थी। समझ रहे हो, राजा के पास तोता है तो उस जो कन्या आई शादी करके, जो मीन्स उसकी राजकुमारी जो पत्नी बनकर के आई उसके पास एक मैना थी जो समस्त विज्ञानों को जानने वाली थी। वे दोनों तोता मैना अपने बुद्धि बल से अपने स्वामियों पति पत्नी की सेवा करते हुए वहाँ एक ही पिंजरे में रहते थे। एक दिन उत्कंठित होकर उस तोते ने मैना से कहा, सुभगे, तुम मेरे साथ एक सेज पर सो, एक आसन पर बैठो, एक साथ भोजन करो और हमेशा के लिए मेरी ही हो जाओ। मैना बोली, मैं पुरुष जाति का संसर्ग नहीं चाहती क्योंकि वे दुष्ट और कृतज्ञ होते हैं। बोला, पुरुषों को तो मैं छूना भी नहीं चाहती क्योंकि वे पुरुष क्या होते हैं? दुष्ट होते हैं, कृतज्ञ, एहसान फरामोश होते हैं। मैना की बात सुनकर तोता बहुत आहत हुआ, दुखी हो गया यार। पूरे पुरुष जाति को उसने क्या कर दिया? बदनाम कर दिया। उसके स्वाभिमान को ठेस पहुँची। वह बोला, तुम्हारा यह कथन बिल्कुल मिथ्या है मैना, तुम ये ठीक नहीं कह रही हो। पुरुष दुष्ट नहीं होते, दुष्टा तो स्त्रियाँ होती हैं और वे क्रूर हृदय वाली भी होती हैं। अब आप में से कितने सारे लोग तोता की बात से सहमत हैं और कितने सारे लोग मैना की बात से सहमत हैं, कमेंट्स में आप बताइएगा। तोते की बात पर दोनों में झगड़ा पैदा हो गया। तब उन दोनों ने शर्त लगाई कि यदि मैना झूठी हो तो वह तोते से विवाह कर लेगी और यदि तोते की बात गलत निकले तो वह मैना का दास बन जाएगा। देख रहे हो, मतलब अगर वो जीतती है तो विवाह कर लेगी, लेकिन दूसरी उलट करके उसको क्या शर्त दी है कि तुम दास हो जाओगे। ठीक है, निर्णय के लिए वे दोनों राजसभा में बैठे हुए राजपुत्र के पास गए। अब मैं आपसे एक प्रश्न करता हूँ कि सपोज करो कि आप एक लड़का और एक लड़की हो और दोनों में ऐसी बहस छिड़ जाती है और इसी प्रकार की कंडीशन आपके साथ है, तो आप क्या करोगे? ज़रा बताइए मुझे कमेंट्स में कि कौन-कौन लोग किस-किस प्रकार का अपना जवाब देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने पिता के न्यायालय में बैठे हुए राजपुत्र ने जब उन दोनों के झगड़े का वृतांत सुना तब उसने मैना से कहा, सारिका, पहले तुम बताओ कि पुरुष किस प्रकार कृतघ्न होते हैं, अर्थात एहसान फरामोश होते हैं। पहले तुम बताओ भाई इस बात को। बात कहाँ पहुँच गई है कि राजा के कोर्ट में बात पहुँच गई है और राजा का जो है वो न्याय सिंहासन पर बैठा हुआ है अपने दरबार में और वो क्या कर रहा है, हाँ, कहानी मीन्स उन दोनों के पक्ष को सुन रहा है। तो पहला पक्ष उसने सुना है मीन्स सारिका का, अर्थात उस मेनका का। और मैना ने जो कथा उसको सुनाई वो इस प्रकार है कि इस धरती पर कामंदिका नाम की एक बहुत बड़ी नगरी है। वहाँ अर्थदत्त नाम का एक बहुत धनी व्यापारी रहता था।
व्यापारी के यहाँ एक पुत्र ने जन्म लिया तो व्यापारी ने उसका नाम धनदत्त रखा। बाप का नाम अर्थदत्त और बेटे का नाम धनदत्त। पिता की मृत्यु के बाद धनदत्त बहुत उच्छृंखल हो गया, मीन्स अनकंट्रोल्ड। वह बुरे लोगों की संगति में उठने बैठने लगा। उसके कुछ धूर्त मित्रों ने उसे जुआ, शराब आदि के जो आदतें थीं, दुर्व्यसन थे, वो लगा दिए। थोड़े ही दिनों में इन व्यसनों के चलते धनदत्त का सारा धन जाता रहा। अब भाई ये तो आप खुद सोच लीजिएगा कि यदि व्यक्ति के पास कितना भी धन हो और यदि उसकी आदतें खराब हैं तो धन तो बचने वाला नहीं है। लज्जावश स्वदेश छोड़कर विदेश भ्रमण हेतु चल दिया। जब उसका जो धन था वो ख़त्म हो गया तो क्या होगा फिर? जो ढोंगी बन करके, ज़बरदस्ती धनी बन करके घूमते हैं, जब उनका धन खत्म हो जाता है तो उनको बेइज्जती महसूस होती है, तो उस क्षेत्र में वो नहीं रह पाते, मोस्टली ऐसा ही होता है। तो वहाँ से छोड़ करके वो चल दिया। चलते चलते वह चंदनपुर नाम के एक गांव में पहुंचा। वहाँ भोजन के निमित्त उसने एक व्यापारी के घर में प्रवेश किया। व्यापारी ने धनदत्त को कुलीन परिवार का समझकर उसका कुल आदि पूछा और फिर आदर सहित अपने घर में ठहरा लिया। व्यापारी धनदत्त के व्यवहार से इतना खुश हुआ कि उसने रत्नावती नाम की अपनी कन्या भी उसे ब्याह दी और दहेज में ढेर सारा धन भी दे दिया। तब वह धनदत्त वहीं अपने ससुर के घर में रहने लगा। अब आप बताइए कि ये जो व्यापारी जिसने इसके साथ में विवाह कर दिया, उसने क्या गलती की है? आप बताइए, आप होते इसकी जगह क्या आप फैसला करते और किस प्रकार से आप चीज़ों की जानकारी जुटाते? कुछ समय बीतने पर सुख के कारण वह अपनी पिछली दुर्गति भूल गया। अब गौर करना इस बात पर। धन मिल जाने से वह फिर उन्हीं व्यसनों में फंस गया और स्वदेश जाने के लिए उद्यत हो गया कि अब ठीक है, अब यहाँ से क्या करना है, अब तो फिर से अपने वापस देश चलो जहाँ से ये आया था। अब आप समझ रहे हैं कि जो आदतें होती हैं वो कहाँ तक पीछे हमारे साथ चलती हैं, वो कब कब हमारे साथ रहती हैं, वो पीछा नहीं छोड़ती। तो व्यक्ति का जो मूल स्वभाव होता है, जो बचपन में उसको लग जाता है, जवानी में जो आदतें लग जाती हैं, वो छूटती नहीं है आसानी से, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। अतः वह व्यापारी, हाँ हाँ मतलब वो जाने के लिए तैयार हो गया। तो रत्नावली अपने माता पिता की इकलौती संतान थी, अतः वह व्यापारी उसे अपने पास से दूर नहीं जाने देता था। ऐसा वो मतलब जो पिता था वो नहीं चाहता था कि उसकी पुत्री बहुत दूर चली जाए, लेकिन उस दुष्ट ने बड़ी कठिनाई से किसी तरह उसे अनुमति देने के लिए विवश कर लिया। अंततः एक वृद्धा के साथ गहनों से अलंकृत अपनी स्त्री को लेकर वह देश से चल पड़ा, मतलब अपने घर के लिए। चलते चलते वह बहुत दूर तक जंगल में जा पहुँचे। वहाँ चोरों का भय बतलाकर उसने अपनी स्त्री के गहने लेकर अपने पास रख लिए।
धन के लोभ से उस पापी ने अपनी गुणवती स्त्री और उस वृद्धा को एक खंदक में ढकेल दिया, अर्थात एक गड्ढे में। खंदक में गिरते ही वृद्धा तो मर गई, लेकिन झाड़ियों में उलझ जाने के कारण उसकी पत्नी नहीं मरी। किसी तरह वह रोती बिलखती उस खंदक से बाहर निकल आई। उसका शरीर क्षत विक्षत हो गया था। जगह जगह राह पूछती वह बड़ी कठिनाई से अपने पिता के घर पहुँच पाई। अचानक इस रूप में उसके लौट आने पर उसके माता पिता तो बड़े मतलब शॉक्ड हो गए, सकते में आ गए। उन्होंने कारण पूछा तो रोते रोते उसने कहा, पिताजी, डाकुओं ने हमें मार्ग में लूट लिया। देख रहे हो ये स्त्री क्या कह रही है? वे मेरे पति को बाँध कर ले गए, उन्होंने मुझे और वृद्धा को खंदक में फेंक दिया। ये स्त्री क्या कह रही है? आपको गौर करने वाली बात है कि यहाँ पर स्त्री ये नहीं कह रही है कि मतलब उस, उसके पति ने ही उसको ये सब किया है। अब नहीं कह रही है, ये तो हम आगे देखते हैं। और वृद्धा तो मर गई, मतलब ये बता रही है अपने पिता को कि वृद्धा तो मर गई, किंतु ईश्वर की कृपा से मेरे प्राण बच गए। मैं खंदक में चीखती चिल्लाती रही। देवयोग से एक पथिक ने मेरी आवाज़ सुन ली और मुझ पर कृपा करके मुझे खंदक से बाहर निकाला। मैं किसी प्रकार मार्ग में राहगीरों से रास्ता पूछती हुई यहाँ तक पहुँची हूँ। बेटी के मुख से उसकी विपदा का हाल सुनकर उसके माता पिता ने उसे धीरज बंधाया, कहा बेटी कोई बात नहीं, हम हैं। तब वह सती अपने पति का ध्यान करती हुई माता पिता के पास ही रहने लगी। ये जो स्त्री है। उधर उसके पति ने स्वदेश पहुंचकर थोड़े ही दिनों में अपने साथ लाया हुआ धन जुए आदि में गंवा दिया। जब वह बिल्कुल कंगाल हो गया तो उसने सोचा, क्यों ना अपने ससुर के पास जाकर फिर धन मांग लाऊं। मैं उनसे कहूँगा कि उनकी पुत्री उसके घर भली प्रकार रह रही है। समझ रहे हो साहब? मीन्स अब आप एक बात देख लीजिए कि जब आज भी हमारे यहाँ परंपराओं में शादी विवाह के लिए अपनी पुत्री के लिए जब वर ढूँढने जाते हैं तो पहली बात उनके मन में ये होती है कि भाई वो जो लड़का है दारू वारू तो नहीं पीता, क्योंकि दारू अकेली ऐसी पावरफुल मीन्स पावरफुल व्यसन है, दुर्गुण है, जो एक पूरे घर को बर्बाद कर सकता है। इसीलिए हमारे जो बुज़ुर्ग वगैरह थे वो बार बार ये कोशिश करते थे कि ऐसे परिवार में देखो जिनके घर में कोई दारू वारू ना पीता हो, नशा ना करता हो, गुंडागर्दी बदमाशी ये सब ना करता हो, क्योंकि इन लोगों का जीवन सुरक्षित नहीं होता। जब इस लड़के ने ऐसा सोचा कि चलो अपने ससुर से फिर से धन ले आता हूँ, ऐसा विचार कर वह ससुराल की ओर चल पड़ा। जैसे ही वह ससुराल के करीब पहुँचा, छत पर खड़ी उसी दिशा में देखती उसकी पत्नी ने उसे पहचान लिया और तुरंत दौड़ते हुए नीचे उतर आई। दौड़कर वह उस पापी के चरणों में जा गिरी। डरे हुए अपने पति को उसने वह सारा वृतांत कह सुनाया कि किस प्रकार उसने झूठ मूठ अपने पिता से डाकुओं के उपद्रव की बात कह दी थी।
सारी बात जानकर धनदत्त में हौसला पैदा हो गया और उसने निर्णय लेकर अपने ससुर के घर में प्रवेश किया। उसके ससुर ने प्रसन्नतापूर्वक अपने दामाद का स्वागत सत्कार किया। इस प्रसन्नता में कि उसका दामाद डाकुओं की गिरफ्त से जीवित बचाया है। उसने अपने मित्रों और संबंधियों को बुलाकर महोत्सव मनाया। तत्पश्चात धनदत्त वहाँ अपनी पत्नी सहित अपने ससुर के घर में फिर से मौज करने लगा। इतनी कथा सुनाकर मैना ने आगे का वृतांत बनाया। अब आपको ध्यान होगा कि ये कहानी कौन सुना रहा है? मैना सुना रही है उस राजा के दरबार में। फिर आगे की बात कही, हे राजन, एक बार रात के समय उस नृशंस ने जो कुछ किया वह यद्यपि कहने के योग्य नहीं है, किंतु फिर भी कथा के प्रसंग में कहना पड़ रहा है। उस दुष्ट ने अपनी गोद में सोई हुई अपनी पत्नी की हत्या कर दी और उसके सारे गहने लेकर चुपचाप अपने देश की ओर चला गया। जब मैना ने आक्षेप लगाया कि पुरुष ऐसे पापी होते हैं तो राजपुत्र ने तोते से कहा, हे शुक, सारिका ने अपनी बात कह चुकी है। प्रत्युत्तर में, इसके उत्तर में तुम्हें भी कुछ कहना है तो कहो। तब तोते ने अपनी कथा सुनाई। तो शुक ने क्या कथा सुनाई उस तोते ने, वो देखते हैं। शुक ने कहा, तोता बोला, हे देव, स्त्रियाँ भयानक साहसी वाली, साहस वाली, दुष्चरित्रा और पापिनी होती हैं। इस संदर्भ में आप ये कथा सुनिए। अब भाई वो तोता अपनी कहानी सुना रहा है। चलिए देखते हैं कि इस कहानी में क्या है। दोस्तों, आपको क्या इसमें मज़ा आ रहा है कि नहीं? आप देखिए, मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है और मैं तो एंजॉय कर रहा हूँ। कहानी माइंड में एक भी चलती रही है कि कैसे कैसे क्या सीन चल रहे होंगे, आपको भी इमेजिन करना है। हर्षवती नाम की एक नगरी में एक धनवान बनिया रहता था। मतलब अब ये तोता कहानी सुना रहा है अपनी, जिस प्रकार से मैना ने सुनाई थी। मीन्स हर्षवती नाम की एक नगरी में एक धनवान बनिया रहता था। वासुदत्ता नाम की उसकी एक कन्या थी जो अत्यंत सुंदर थी। बनिया उसे अपने प्राणों से भी अधिक प्यार करता था। उसने अपनी उस कन्या का विवाह समुद्रदत्त नाम के एक सजातीय युवक के साथ कर दिया, जो सज्जनों के निवास स्थान ताम्रलिपि में रहता था। समुद्रदत्त सज्जन था। वह वासुदत्ता के समान ही रूप और यौवन वाला था। सुंदर स्त्रियाँ उसकी ओर इस तरह टकटकी लगाए देखती थीं जैसे चंद्रमा को चकोर देखता है। जब एक बार वासुदत्ता का पति अपने देश में था और वह अपने पिता के घर थी तो उसने दूर से एक पुरुष को देखा। उस सुंदर युवक को देखकर वह चंचल स्थिति कामातुर हो गई और अपनी सखी द्वारा उसे गुप्त रूप से बुलवाकर उसके साथ काम क्रीड़ाएँ की, अर्थात उस दूसरे के साथ में संभोग आदि किया, फिजिकल रिलेशंस बनाए। उसके बाद भी वह उससे गुप्त रूप से अनेकों बार मिलती। उसकी उस सखी के अलावा किसी और को उसकी करतूतों का पता नहीं था। एक दिन उसका पति अपने देश से वापस लौटा तो उसके सास ससुर ने उसका बहुत आदर सत्कार किया और उसे उचित मान सम्मान दिया। अपनी इकलौती संतान वासुदत्ता का पति होने के कारण उनके लिए वह सबसे प्रिय व्यक्ति था। वह सारा दिन उत्सव उल्लास में बीता। रात में वासुदत्ता की माता ने अपनी बेटी को सजा संवार कर उसके पति के शयन कक्ष में भेजा, किंतु एक ही सेज पर सोकर भी वह अपने पति के प्रति अनुरक्त न हुई। क्यों? जब दूसरे पुरुष का उसके मन में है तो भाई उसके प्रति उसकी जो मीन्स एक चाहत है, प्रेम है, वो जागृत होगा ही नहीं। दूसरे पुरुष में मन लगा रहने के कारण पति के आग्रह करने पर भी वह नींद आने का बहाना किए पड़ी रही। तब राह की थकावट और मदिरा के नशे में चूर उसके पति को जल्द ही नींद आ गई। धीरे धीरे घर के सब लोग सो गए, किंतु करवट के लिए वासुदत्ता जागती हुई अपने प्रेमी के विचारों में खोई रही। तभी एक चोर उसके महल में दाखिल हुआ और वासुदत्ता को जागता हुआ महसूस कर एक अंधेरे कोने में सिमट कर खड़ा हो गया। वासुदत्ता अपने प्रेमी से मिलने को बेचैन हो रही थी। उसने अपने प्रेमी से दिन में ही यह मालूम कर लिया था कि रात के समय उन्हें कहाँ मिलना है। अतः वह चुपचाप उठी और खूब गहने पहनकर सज संवर कर अपने प्रेमी से मिलने महल से निकल पड़ी। यह देखकर उस चोर को बहुत हुआ। सोचा कि जिन गहनों की चोरी करने में यहाँ आया हूँ वह गहने तो यह स्त्री पहनकर बाहर जा रही है, अतः इसका पीछा करके यह तो देखूँ कि यह कहाँ जा रही है। रास्ते में ही इसके गहने भी ले लूँगा, अर्थात लूट लूँगा। यही सोचकर वह चोर भी चुपचाप उस वणिक पुत्री, वणिक मतलब बनिया की पुत्री, उस पर नजर रखता हुआ उसके पीछे पीछे चलने लगा चुपकर। कुछ दूर जाने पर चोर ने देखा कि वणिक पुत्री की एक सखी उसके लिए कुछ फूल और मालाएँ लिए एक उद्यान में घुस गई, जहाँ उसके प्रेमी ने उससे मिलने का वचन दे रखा था। वासुदत्ता जब प्रेमी द्वारा बताए मिलन स्थल पर पहुँची तो उसने अपने प्रेमी को, मीन्स जो प्रेमी उसका था, ठीक है, अपने उस प्रेमी को क्या कर रही है वो, वृक्ष पर, किस पर, वृक्ष पर, एक सेकंड रुकिए, अपने उस प्रेमी को वृक्ष पर मृत अवस्था में लटकता हुआ देखा। हुआ यूँ था, जब वह युवक चोरी छिपे उद्यान में प्रवेश कर रहा था तो नगर रक्षकों ने उसे कोई चोर समझा और उसे पीट पीट कर मार डाला। फिर उसी उद्यान में उसके गले में फांसी का फंदा डालकर उसे वृक्ष से लटका दिया। अपने प्रेमी को इस अवस्था में देखकर वासुदत्ता स्तब्ध रह गई। वह बेहल हो उठी और उद्भ्रांत होकर चीख पड़ी, हाय में मारी गई। तदुपरांत वह भूमि पर गिरकर करुण स्वर में विलाप करने लगी।
जब वह कुछ मीन्स उसको होश आया तो उसने अपने प्रेमी को वृक्ष से उतारकर भूमि पर रखा और उसे फूलों से सजाया। प्रीति और शोक से उसका हृदय विवेक शून्य हो गया था। आप गौर कीजिएगा इन शब्दों पर कि प्रीति और शोक से उसका हृदय विवेक शून्य हो गया था। या दो शब्द हैं, प्रीति और शोक। जब व्यक्ति प्रेम में होता है या व्यक्ति दुख में होता है, तब उसका विवेक हमेशा शून्य हो जाता है। तो मीन्स इसीलिए कहा जाता है, चाणक्य ने भी कहा है कि जब ज़्यादा प्रेम में हो आप या बहुत ज़्यादा दुख में, क्रोध में हो, तो आप डिसीजन लेने से बचें। मन शांत हो तब निर्णय लें। उसका मन विवेक शून्य हो गया। उसने उस निष्प्राण शरीर का आलिंगन किया, आलिंगन किया उससे गले लगे शरीर से, और उसका मुख और उसका मुख ऊपर उठाकर वह ज्यों ही उसका चुंबन करने चली, त्यों ही उसके प्रेमी ने, जिसके शरीर में बेताल प्रविष्ट हो गया था, अचानक अपने दांतों से उसकी नाक काट ली। नहीं आया समझ में? मतलब ये जो डेड बॉडी थी उसके प्रेमी की, वो काफ़ी पहले से मरी पड़ी थी, तो उसमें भाई मीन्स भूत घुस गया उसके अंदर। तो अब उसने क्या किया, उसने तो उसको किस करने के लिए उस स्त्री ने उसको मतलब अपना मुँह उधर की तरफ किया, लेकिन वो तो मर चुका था, भले ही मर चुका था, लेकिन उस डेड बॉडी में घुस गई आत्मा, और उस आत्मा ने उस शरीर से क्या करवा दिया, उस स्त्री की पीड़ा से तिल मिलाकर वासुदत्ता तुरंत उससे दूर हट गई। लेकिन इस विचार से कि कहीं वह जीवित तो नहीं है, वह अभागिनी फिर से आकर उसको देखने लगी। जब उसने देखा कि उसके शरीर में बैताल चला गया है और वह निश्चेष्ट तथा मृत है, तब वह डर गई और हारी सी रोती हुई धीरे धीरे महल की ओर लौट पड़ी। इस चोर ने, <laughs> अब जो चोर आया था गहने लेने के लिए, उस चोर ने छिपकर ये सारी बातें देखी। उसने सोचा, यार इस पापिनी ने यह क्या किया? अरे स्त्रियों का हृदय तो बहुत भयानक, घने अंधेरे से भरा, अंधे कुएँ के समान और बड़ा गहरा होता है। चलो देखूँ यार। वो चोर सोच रहा है कि अब यह क्या करती है। ऐसा सोचकर कौतूहल के कारण वह दूर से ही उसके पीछा करने लगा। अब देख लो भाई, ये चोर आया तो था चोरी करने के लिए, गहने चुरा छूट से लूटने के लिए रास्ते में, लेकिन इस स्त्री के आचरण देख करके वो भी अब गहने लूटना भूल गया और अब कुछ और ही देख रहा है। वणिक पुत्री अपनी उस कोठरी में पहुँची जहाँ उसका पति सोया पड़ा था। तब वह जोर जोर से रोती हुई चिल्लाने लगी, बचाओ बचाओ, पति के रूप में इस दुष्ट ने मेरी नाक काट ली है। देख रहे हो, इस बार बार उसका रोना चिल्लाना सुनकर उसके कुटुंबजन, माता पिता, परिवार के लोग घबराए हुए जाकर उसके शयन कक्ष में पहुँचे। वहां पहुंचकर जब उसके पिता ने देखा कि वासुदत्ता की नाक कटी हुई है और उसकी नाक से रक्त बह रहा है, तब उसके पिता ने क्रोध में आकर अपने जमाता अर्थात अपने जो जमाई था, ठीक है, को भार्याद्रोही जानकर रस्सी से बांध दिया।
मीन्स पत्नी का विरोधी होने के शक कर किया उसने और बाँध दिया। वासुदत्ता की बातें सुनकर उसका पिता तथा अन्य सभी लोग समुद्र दत्त के प्रतिकूल हो उसके विरोधी हो गए। अतः बांधे जाने पर भी उसने गूँगे की तरह कुछ न कहा। इसी हो हल्ले में धीरे धीरे रात बीत गई। तब सब कुछ जानता हुआ भी वह चोर चुपके से वहाँ से चला गया। समुद्र दत्त का ससुर व बनिया उसे तथा कटी नाक वाली अपनी बेटी को लेकर राजा के दरबार में पहुँचा। सारा वृतांत सुनने के बाद राजा ने समुद्र दत्त को दोषी मानते हुए उसे प्राणदंड की आज्ञा दे दी। अनंतर जब बाँध कर उसे वध स्थल की ओर ले जाया जा रहा था, तब वह चोर राजा के आदमियों के पास आकर बोला, हे अधिकारियों, सुनो। आज की कहानी को हम यहीं पर विश्राम देने का सोच रहे हैं, लेकिन बहुत मज़ा आ रहा है कहानी को सुनने में। तो चलिए इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, सोच तो हम रहे थे कि इसको बस मीन्स बीस बाईस मिनट के आसपास ही हम लेकर के चलेंगे, लेकिन दोस्तों यार कहानी में तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है, तो मैं भी नहीं चाहता कि आपके इस इंटरेस्ट को मीन्स किया जाए। तो उसने आवाज़ लगाई, हे अधिकारियों, अकारण ही इस व्यक्ति को प्राणदंड नहीं देना चाहिए, ये निर्दोष है, सारी बातें मैं जानता हूँ। तुम लोग मुझे राजा के पास ले चलो, जिससे मैं सारा वृतांत कह सकूँ। उसके ऐसा कहने पर कर्मचारी उसे राजा के पास ले गए। वहाँ अभयदान मांग कर उस चोर ने आरंभ से उस रात की सारी बातें राजा को सुनाई। पहले कह दिया उसने चोर ने भाई मुझको कुछ नहीं कहोगे तुम भाई, हाँ मैं जो कहता था मैं बता रहा हूँ। उसने राजा से कहा, महाराज यदि आपको मेरी बातों पर विश्वास न हो तो सत्य की आप स्वयं जाँच करवाना। इसकी कटी हुई नाक अब भी उस शव के मुँह में है, समझ रहे हो। यह सुनकर राजा ने देखने के लिए अपने अनुचरों को उद्यान में भेजा, उस बगीचे में, और जब सच्चाई मालूम हुई तो उसने समुद्र दत्त को रिहा कर दिया। अब आप एक बात यहाँ पर सोचिए कि उस समय तुरंत न्याय मिलने की व्यवस्था थी। अब एक तरफ तो अगर इसको फांसी दे दी जाती तो ये निर्दोष मारा जाता, वहीं दूसरी तरफ आज की आप न्याय व्यवस्था को देखिए कि अगर आज की बात होती तो पहले पुलिस उसको गिरफ्तार करती, कोर्ट में केस होता और तारीख मिलती, उसकी याचिका दायर होती, वगैरह वगैरह कुछ होता। तब तक उस शव को, जो शव के मुँह में जो नाक थी कटी हुई, क्या वो सुरक्षित रहती? उसको तो जला दिया गया होता। तो इसी तरह से आज की न्याय व्यवस्था में सबूत जुटाने के चक्कर में, सत्य की जाँच करने के चक्कर में केस बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल चलते हैं। चलिए हम अपनी कहानी पर आते हैं वापस। अब आप बताइएगा कि आज की न्याय व्यवस्था के बारे में और पुरानी न्याय व्यवस्था जो थी, जो अभी हमने इसमें देखी, उसके बारे में आपके क्या ख्याल हैं, आप कमेंट्स में बताइएगा।
समुद्रदत्त को तो राजा ने रिहा कर दिया, राजा ने उस दुष्टा पत्नी के कान भी कटवा दिए, ये लो साहब, और उसे देश निकाला दे दिया। उसने उसके ससुर की सारी धन संपत्ति भी जब्त करवा ली। इतना ही नहीं, उस चोर पर प्रसन्न होकर उसे नगर का अध्यक्ष बना दिया। ये लो भाई, अब इस चोर को क्या बना दिया? नगर कोतवाल बना दिया। ऐसा समझ लो कब उस चोर को। इतनी कथा सुनकर तोते ने राजा से कहा, राजन, इस संसार में स्त्रियाँ ऐसी दुष्टा और स्वभाव से विषम होती हैं। इतना कहते ही उस तोते पर से इंद्र का श्राप जाता रहा और वह चित्ररथ नाम का गंधर्व बनकर दिव्य शरीर धारण कर स्वर्ग को चला गया। अब क्योंकि इस तोते को पहले कोई श्राप लगा था, अब इस कहानी बताने पर सच्ची तो उसका श्राप दूर हो गया, अब वो अपने मीन्स ओरिजिनल रूप में आ गया। यह कथा सुनाकर बेताल ने राजा विक्रमादित्य से पूछा, राजन, तोता मैना के अपने अपने आक्षेपों का निराकरण हो गया था, अब तुम बताओ कि स्त्रियाँ निंदित होती हैं अथवा पुरुष? और जानते हुए भी यदि तुम कुछ नहीं बताओगे तो तुम्हारा मस्तक टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, समझ रहे हो? और देखो अगर ये बोलेगा तो फिर से वो उतर करके उसे वहाँ से चला जाएगा। कंधे पर बैठ, अब मैं आपसे पूछता हूँ कि अब ये जो बैताल इससे सवाल पूछा है विक्रमादित्य से, अगर यही सवाल आपसे पूछा जाए, वही कंडीशन आपकी है, तो आप क्या बताओगे? कि मीन्स सवाल आपसे फिर से वही है कि अब तुम बताओ कि स्त्रियाँ निंदित होती हैं अथवा पुरुष। कंधे पर बैठे हुए बैताल की बातें सुनकर राजा ने कहा, हे बैताल, निंदित तो स्त्रियाँ ही होती हैं, पुरुष शायद ही कोई और कभी और कहीं वैसा दुराचारी होता है, लेकिन ज़्यादातर स्त्रियाँ प्राय सभी जगह और सदा ही वैसी ही होती हैं। अब आप बताइएगा इससे आप कितने सहमत हैं। सब फिर से सुन लीजिए कि बैताल को जवाब दिया है विक्रम ने, क्या कहा है कि निंद निंदित तो स्त्रियाँ ही होती हैं, पुरुष शायद ही कोई कभी और कहीं वैसा दुराचारी होता है। कभी कभी होता है मीन्स पुरुष दुराचारी, लेकिन स्त्रियाँ ज़्यादातर केस में ऐसी ही होती हैं जैसी कि वो स्त्री थी जिसने नाक कटवा ली थी अपनी। आप बताइएगा कि आप इससे कहाँ तक सहमत हैं। आप कमेंट्स में बताइएगा कि भाई आपके क्या विचार हैं स्त्रियों और पुरुषों के बारे में। अब राजा ने तो जवाब दे दिया, तो राजा के ऐसा कहते ही बेताल पहले की तरह फिर उसके कंधे से गायब हो गया। राजा भी उसे वापस लेने के लिए फिर से उसी वृक्ष की ओर चल पड़ा। तो अगली कहानी में हम फिर से मिलेंगे, अगली एक नई कथा ये फिर से सुनाएगा ये विक्रम को बैताल, ठीक है। और आपको कहानी की श्रृंखला अगर पसंद आ रही है तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और बच्चों को कहानियाँ ज़रूर सुनाएं। वीडियो देखने से बचें। तब तक के लिए नमस्कार।